हे गाइस, तो आज मैं आपके लिए एक्सप्लोसिव इथेरियम प्रोजेक्ट का रिव्यू करने वाला हूँ। A price reactive deflationary token with an elastic supply and no negative rebase. यहाँ पे अगर प्रोजेक्ट के कंसेप्ट की बात करूँ तो वो बहुत ही अमेजिंग एंड यूनिक कंसेप्ट है। यहाँ पे प्रोजेक्ट की जो सबसे अच्छी बात है वो ये है कि यहाँ पे नेगेटिव रिबेज नहीं होता है, जिससे क्या होता है कि यहाँ पे जो टोकन का प्राइस होता है वो ऑलवेज गेन होता है। और इसके अलावा यहाँ पे अगर उनके टोकन की बात करूँ तो ये टोकन ऑलरेडी लिस्ट हो चुका है कॉइन मार्केट कैप और कॉइन गेको के ऊपर। तो ये पूरा प्रोजेक्ट कैसे वर्क करता है उसके बारे में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। चलिए अब हम आ गए हैं वेबसाइट के ऊपर। तो वेबसाइट के रिलेटेड सारे लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप उसके ऊपर क्लिक करके उसको वन बाय वन चेकआउट कर सकते हैं। तो अब सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको इंट्रोडक्शन दे देता हूँ X E T H dot finance project के बारे में। यहाँ पे सबसे पहले अगर वेबसाइट की बात करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है a price reactive deflationary token with an elastic supply and no negative rebase. तो जैसे कि मैंने आपको बताया गाइस, यहाँ पे कोई भी नेगेटिव रिबेज नहीं होता है। और इसके अलावा यहाँ पे अगर टोकन के मॉडल की बात करूँ तो वो है डिफ्लेशनरी मॉडल। तो ये पूरा कैसे वर्क करता है वो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप चेकआउट कर सकते हैं, ये जो टोकन है वो आपको मिल जाएगा coin gecko and coin market cap के ऊपर। तो अब मैं आपको सबसे पहले लेके चलता हूँ कॉइन गेको के ऊपर और आप चेकआउट कर सकते हैं यहाँ पे जो टोकन है वो ऑलरेडी यहाँ पे आपको मिल जाएगा। उसके अलावा अब मैं आपको लेके चलता हूँ कॉइन मार्केट कैप के ऊपर और आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे अगर टोकन के सिंबल की बात करूँ तो वो है xETH। यहाँ पे अगर टोकन के रिसेंट प्राइस की बात करूँ तो वो है अराउंड 3.59 USD का और ये आज ऑलरेडी ऑलमोस्ट 40% अप भी हो चुका है। उसके बाद में यहाँ पे अगर 24 आवर्स वॉल्यूम वगैरह आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे अगर चार्ट की बात करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर रिसेंटली उसकी ऑल टाइम हाई की बात करें तो वो है अराउंड 11.50 USD का। तो उसके कंपेयर में अगर यहाँ पे देखा जाए अभी का रिसेंट प्राइस तो वो काफ़ी कम है, यानी कि ये बेस्ट चांस है आपको यहाँ पे टोकन को बाय करने के लिए। उसके बाद में यहाँ पे अगर मार्केट पर की बात करूँ तो ये जो टोकन है वो ऑलरेडी लिस्ट हो चुका है यूनिस्वैप एक्सचेंज के ऊपर, जिसके बारे में मैं आपको आगे बताने वाला हूँ कि कितनी आपको यहाँ पे लिक्विडिटी वगैरह मिल जाएगी, उन सब के बारे में मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। तो अभी फिलहाल के लिए मैं यहाँ से बैक चला जाता हूँ। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप चेकआउट कर सकते हैं यहाँ पे बेसिकली xETH है क्या और xETH कैसे वर्क करता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है xETH is a pegged to the price of Ethereum. If the price of xETH is greater than 0.01 ETH, then holders of xETH will experience a positive rebase. यानी कि गाइस अगर यहाँ पे xETH टोकन का प्राइस है वो अगर यहाँ पे 0.01 ETH से ज़्यादा जाता है तो यहाँ पे पॉजिटिव रिबेज होता है, यानी कि यहाँ पे जो टोकन का सप्लाई होता है वो इंक्रीज कर दिया जाता है। और वैसे ही यहाँ पे अगर टोकन का प्राइस 0.01 ETH से डाउन जाता है तो यहाँ पे डिफ्लेशनरी मैकेनिज्म वर्क करता है। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे कोई भी नेगेटिव रिबेज नहीं होता है, जिससे क्या होगा कि यहाँ पे कोई भी टोकन लॉस नहीं होगा।
तो ये बेनिफिट मिल जाता है यहाँ पे नेगेटिव रिबेस नहीं होने का। और जैसे कि मैंने आपको बताया, यहाँ पे नेगेटिव रिबेस की जगह पे यहाँ पे वर्क करता है डिफ्लेशनरी मैकेनिज्म, और इससे क्या होता है कि यहाँ पे एवरी ट्रांजैक्शन के ऊपर वन परसेंट बर्न हो जाते हैं, जिससे क्या होगा यहाँ पे टोकन का टोटल सप्लाई होगा वो रिड्यूस होगा और यहाँ पे जो उसकी वैल्यू होगी वो यहाँ पे बढ़ेगी। तो कुछ इस तरह से यहाँ पे जो xETH है उसका यहाँ पे मैकेनिज्म पूरा वर्क करता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है rewards buyer through the positive rebase pegged to a base line of zero point zero one E T H, यानी कि जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे जो बेस लाइन है वो है zero point zero one E T H, जिसके ऊपर रिबेस मैकेनिज्म वर्क करता है। उसके बाद में आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है punish seller through transaction taxes at a rate of seven point six percent of the transaction amount, यानी कि अगर यहाँ पे टैक्सेस की बात करें तो यहाँ पे टैक्स लगता है सेवन पॉइंट सिक्स परसेंट का ऑफ ट्रांजेक्शन अमाउंट, जिसमें से गाइज यहाँ पे जो थ्री पॉइंट एट परसेंट है उसको बंद कर दिया जाता है और बैलेंस यहाँ पे जो थ्री पॉइंट एट परसेंट है उसको यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट कर दिया जाता है जितने भी स्टेकर्स हैं उनमें। तो ये भी एक काफ़ी अच्छी बात है। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया उसी के बारे में यहाँ पे बताया गया है। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको कंपनी का एक प्रोमो वीडियो मिल जाता है, तो इसको आप जरूर चेकआउट कर लेना, तो आपको यहाँ पे प्रोजेक्ट के बारे में पूरा पता चल जाएगा। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे अगर टोकनॉमिक्स की बात करूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अगर xETH के टोटल सप्लाई की बात करूँ तो वो है 250 के xETH। और उसके अलावा आप चेकआउट कर सकते हैं यहाँ पे इन लोगों ने कैसे टोकन को डिस्ट्रीब्यूट किया है, तो आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। थर्टीन पॉइंट फाइव परसेंट को इन लोगों ने रखा था प्री सेल के लिए, टेन परसेंट को रखा है टीम के लिए, टेन परसेंट को रखा है इनिशियल लिक्विडिटी के लिए। वो सभी आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं कि कैसे इन लोगों ने अपने टोकन को यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया है। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पे xETH का जो डिफ्लेशनरी मॉडल है वो कैसे वर्क करता है। आप यहाँ पे इमेज के थ्रू चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे लिखा है three percent of every transaction tax, यानी कि यहाँ पे जितने भी ट्रांजेक्शन होंगे उसके ऊपर थ्री परसेंट का टैक्स लगेगा। यानी कि गाइस उसमें क्या होगा कि यहाँ पे जो टू परसेंट है उसको यहाँ पे बंद कर दिया जाएगा और बैलेंस यहाँ पे जो वन परसेंट है उसको यहाँ पे एज अ डिविडेंड दे दिया जाएगा जित-, जितने भी स्टेकर्स हैं उनमें। यानी कि यहाँ पे बेसिकली जो लोग स्टैकिंग करते हैं उनको यहाँ पे काफी ज्यादा फायदा होगा। जितना ज्यादा वो परसेंटेज होल्ड करते हैं टोकन का उतना ही ज्यादा उनको डिस्ट्रीब्यूशन मिलता है। तो ये एक फायदा है स्टैकिंग करने का। और कुछ इस तरह से इनका जो यहाँ पे डिफ्लेशनरी मॉडल है वो पूरा वर्क करता है। उसके बाद में गाइस अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको उनका रोड मैप देखने के लिए मिल जाता है। तो यहाँ पे अगर रोड मैप की बात करूँ तो यहाँ पे आपको सिंपल सा उनका रोड मैप मिल जाता है, तो वो अगर आप चाहो तो यहाँ पे आप चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको उनका विजन वगैरह मिल जाता है और यहाँ पे अगर आप नीचे आते हैं तो यहाँ पे आपको उनकी ऑफिशियल Community मिल जाती है। तो इसको आप जरूर ज्वाइन कर लेना, तो उनका जो भी लेटेस्ट अपडेट वगैरह होगा या फिर अगर आपका कुछ भी डाउट हो तो आप डायरेक्टली उनसे बात करके सॉल्व कर सकते हैं। तो अब मैं गाइज यहाँ से बैक चला जाता हूँ।
तो अब मैं आपको लेके चलता हूं उनके स्टैकिंग वाले प्लेटफॉर्म के ऊपर और अब मैं आपको बताता हूं कि यहाँ पे आप कैसे लिक्विडिटी को प्रोवाइड करके यहाँ पे आप अर्निंग कर सकते हैं xETH टोकन का। आप चेकआउट कर सकते हैं, यहाँ पे आपको पुल मिल जाएगा इथेरियम टू xETH का और यहाँ पे टोटल डिपॉजिटेड कितना है वो भी आप यहाँ पे चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे सिंपली आपको डिपॉजिट करने के लिए आपको यहाँ पे डिपॉजिट के ऊपर क्लिक करना है और आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है add Ethereum to xETH liquidity का, उसके ऊपर आपको सिंपली क्लिक करना है और उसका आपको और उसके बाद में आपको यहाँ पे जितना भी लिक्विडिटी को प्रोवाइड करना है उसको आप यहाँ पे डाल दीजिए और बाद में आपको यहाँ पे सिंपली अप्रूव कर देना है। तो ये एक बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है। यानी कि गाइस अगर आप यहाँ पे स्टैकिंग करते हैं तो यहाँ पे जो आपको अर्निंग होगी वो होगी xETH टोकन में, जिससे क्या होगा यहाँ पे आपका टोकन भी बढ़ेगा और उसके अलावा जैसे जैसे यहाँ पे जो टोकन का प्राइस है वो बढ़ेगा तो उसका आपको बेनिफिट होगा, यानी कि आपको यहाँ पे डबल बेनिफिट होगा अगर आप यहाँ पे स्टैकिंग करते हैं। तो अब मैं गाइस यहाँ से बैक चला जाता हूँ। उसके बाद में अब मैं आपको लास्ट में लेके चलता हूँ यूनिस्वैप इन्फो के ऊपर और आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे अगर टोकन के रिसेंट प्राइस की बात करूँ तो वो जैसे कि मैंने आपको बताया वो है 3.73 यूएसडी का। यहाँ पे अगर टोटल लिक्विडिटी की बात करूँ तो वो काफ़ी हाई है जो कि है अराउंड 460,000 यूएसडी का। उसके बाद में यहाँ पे अगर 24 आवर्स वॉल्यूम की बात करूँ तो वो भी काफ़ी ज़्यादा है। उसके बाद में यहाँ पे अगर पुल टोकन की बात करूँ तो कितने ईटीएच यहाँ पे पुल किए गए हैं और कितने xETH यहाँ पे पुल किए गए हैं वो आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पे आपको चार्ट देखने के लिए मिल जाता है और उसके बाद में अगर आप यहाँ पे नीचे आते हैं तो यहाँ पे आप रिसेंट ट्रांजेक्शन वगैरह आप चेकआउट कर सकते हैं। तो अब मैं गाइज यहाँ से बैक चला जाता हूँ। तो आप देख सकते हैं गाइज अगर यहाँ पे एक्सप्लोसिव इथेरियम प्रोजेक्ट की बात करूँ तो यहाँ पे जो प्रोजेक्ट है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग प्रोजेक्ट है। यहाँ पे जो उनका कंसेप्ट है वो भी बहुत ही amazing concept and unique concept है और यहाँ पे अगर आप स्टैकिंग करते हैं तो यहाँ पे आपको काफी अच्छा बेनिफिट हो सकता है। तो अगर आप चाहो तो ये टोकन को आप जरूर बाय कर सकते हैं।